कोरोना महामारी से बेकाबू होते हालात और लगातार हो रही ऑक्सीजन की कमी से महाराष्ट्र में पहले ही हजारों मरीजों की जान संकट में है। अब अस्पताल में आग लगने की खबर सामने आई। बताया जा रहा है कि कोरोना अस्पताल के आईसीयू में अचानक आग लग गई, जिसकी वजह से तेरह मरीजों की मौत हो गई है। आग विरार में विजय बल्लभ कोविड अस्पताल में लगी। सीएम उद्धव ठाकरे के कोविड अस्पताल में आग लगने के मामले में जांच के आदेश दिए हैं। सीएमओ की तरफ से ट्वीट कर इस बात की जानकारी दी गई। प्राप्त जानकारी के मुताबिक आग एसी में विस्फोट होने से लगी। आईसीयू में सत्रह लोग थे, जिसमें से चार को बाहर निकाला जा सका। दो की हालत गंभीर बनी हुई है। आग मध्य रात्रि तीन बजकर पंद्रह मिनट से तीन बजकर तीस मिनट के बीच लगी। आईसीयू में एसी में विस्फोट की वजह से आग लगी। वसई के विधायक हितेंद्र ठाकुर के मुताबिक इस अस्पताल में सेंट्रलाइज एसी था, उसमें विस्फोट होने से आग लगी है। बताया गया कि कुल नब्बे रोगियों का उपचार चल रहा था, जिनमें सत्रह आईसीयू में थे। मृतकों के परिजन ने बताया कि जिस वक्त आग लगी उस वक्त आईसीयू में अस्पताल का कोई भी कर्मचारी मौजूद नहीं था। मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने मृतकों के परिवार के लिए पाँच पाँच लाख रुपए की आर्थिक मदद करने की घोषणा की है। वहीं गंभीर रूप से जख्मी लोगों को एक एक लाख रुपए देने की मदद की है। खबरों में फिलहाल इतना ही। आगे की अपडेट्स के लिए बने रहिए The News के साथ। नमस्कार।